Hello everyone, principles of inheritance and variation. इसमें वीडियो में मैंने कुछ न्यूमेरिकल्स, दो न्यूमेरिकल डाले हैं, तो इसका पार्ट वन है। अभी मुझे मतलब काफ़ी न्यूमेरिकल्स इसमें डालने हैं जो बोर्ड के लिए हैं और NEET एग्ज़ाम या अदर कॉम्पिटिशन्स के लिए काफ़ी इम्पोर्टेंट है। पहला न्यूमेरिकल है इसमें, एक cross between a red flower bearing plant and a white flower bearing plant, they produce all plant having pink flower. Work out a cross to explain how this is possible. तो इसके लिए हम इसको किस तरीके से इसकी एक्सप्लेनेशन है, किस तरीके से हम इसको सॉल्व करेंगे, तो इसका जो आंसर होगा, पहले वो कह रहे हैं कि पेरेंट्स, मतलब पेरेंट क्या है इसमें, रेड फ्लावर, ये प्योर रेड है, red flower capital R capital R, इसका क्रॉस इन्होंने किया है वाइट फ्लावर से। यहाँ पे ये white flower small R small R, इसके गैमेट्स बनाओगे तो जो गैमेट बनेंगे, ये जो गैमेट बनेंगे, क्योंकि कैपिटल आर कैपिटल आर एक सेम है, तो एक ही टाइप के गैमेट बनेंगे, कैपिटल आर टाइप। इसके जो गैमेट्स बनेंगे स्मॉल आर टाइप। जब इनका क्रॉस करोगे तो एफ वन जनरेशन में कैपिटल आर स्मॉल आर, ये कैपिटल आर स्मॉल आर वो कह रहे हैं कि all plants having pink flower, तो ये जो हंड्रेड परसेंट बनेंगे वो पिंक फ्लावर हैं in F one. F one generation में सारे पिंक फ्लावर हुए। ऐसा क्यों हुआ? कुछ मतलब जो एक्सप्लेनेशंस थी, जब मेंडल की डेथ हो गई थी तो क्योंकि मेंडल को Gregor John Mendel father of genetics उनके सामने नहीं मिल पाया था, तो उनके बाद कुछ डिस्कवरीज हुई थी। उन डिस्कवरीज में दो एक हैं, मतलब जो कि एक्सेप्शन केस है मेंडल के फर्स्ट लॉ का, law of incomplete dominance and codominance. तो इनकम्प्लीट डोमिनेंस में क्या होता है कि जब कैपिटल आर स्मॉल आर आया है तो ये ना तो डोमिनेंट जीन और ना ही रिसेसिव जीन, ये अपने कैरेक्टर को यहाँ पर एक्सप्रेस नहीं कर पाती, बल्कि क्या होता है कि दोनों का मिक्सअप, मतलब दोनों के मिडिल का कैरेक्टर अपीयर होता है, वो होता है पिंक। तो इसके दो एग्जाम्पल हैं, एक तो एंटी राहिनम मेजस, गुलाब बांस का फ्लावर होता है एंटी राहिनम मेजस, और एक होता है फोर ओ क्लॉक प्लांट जिसको बोलते हैं मिराबिलिस जलापा। ये दोनों प्लांट ऐसे हैं जो इनकम्प्लीट डोमिनेंट को शो कर रहे हैं। तो एफ वन जनरेशन में जितने भी फ्लावर्स होंगे, मतलब जो प्लांट्स आएंगे सब में कैसे होंगे, पिंक फ्लावर। और इसका प्रूफ भी है, जब तुम पूरा का पूरा इनकम्प्लीट डोमिनेंस को पढ़ते हो तो अब इसका तुम्हें प्रूफ भी बताना है कि ऐसा क्यों होता है, ये पिंक क्यों होते हैं। तो वो एंजाइम्स का रोल है, वो यहाँ पर नहीं मैं बता रही हूँ। तो इस, ये समझ में आ गया होगा यहाँ पे पिंक फ्लावर। अब इनका जो एफ वन है, ये वाले एफ वन जो पिंक फ्लावर के आए हैं, इसकी सेल्फिंग कराओ, क्योंकि इन्होंने एफ टू का रेशो भी पूछा है। सेकंड पार्ट में पूछा है write the ratio in F two, phenotype और जीनोटाइप रेशो पूछा है। तो ये एफ वन हो गए, एफ वन में हमें ऑब्टेन्ड हुए, इसकी कराओ सेल्फिंग, ये selfing capital R small R, मतलब इन्हीं से इनकी सेल्फिंग कराई है। एफ वन प्लांट, गैमेट्स बनेंगे कैपिटल आर स्मॉल आर, और इसके भी gametes capital R type small R type, ये गैमेट। अब इसका चेकर बोर्ड बनाओगे, यहाँ पर जब इसका चेकर बोर्ड बनाओगे, एक साइड मेल प्लांट, एक side female plant, capital R small R capital R small R, इसका इससे करोगे कैपिटल आर कैपिटल आर, इसका इससे करोगे कैपिटल आर स्मॉल आर, इसका इससे करोगे कैपिटल आर स्मॉल आर, इसका इससे करोगे small R small R, in F two, in F two. तो यहाँ पर तुम देख रहे हो कैपिटल आर कैपिटल आर, ये प्योर रेड, मतलब जो फिनोटाइप रेशो होगा, फिनोटाइप, ये हमें प्योर रेड दिखाई देंगे। हमारे मान लिया गार्डन में ये प्लांट लगे हुए हैं तो प्योर रेड फ्लावर के होंगे, ये दोनों पिंक फ्लावर के होंगे और ये वाइट। तो इसमें capital R capital R ratio capital R small R ratio capital R small R ratio small R small R, ये प्योर रेड हो गए वन, ये लिख दो यहाँ पर प्योर रेड, ये पिंक और ये वाइट। तो ये कितने हुए टू, मतलब प्योर रेड वन, ये टू, ये वन। तो फिनोटाइप रेशो क्या हुआ one is to two is to one. Phenotype ratio का मतलब एक्सटर्नली अपीयर्ड करेक्टर जो हमें बाहर से दिखाई दे रहे हैं। अब हम जीन्स के अकॉर्डिंग लेंगे इसका, इसका जीनोटिपिक रेशो क्या होगा, जीनोटिपिक रेशो भी एक जीन इस टाइप की कैपिटल आर कैपिटल आर, दो जीन्स होंगी इस टाइप की capital R small R capital R small R और एक स्मॉल आर स्मॉल आर. तो जीनोटाइप भी क्या होगा one is to two is to one और फिनोटाइप भी one is to two is to one. ठीक है, इनके जो दोनों रेशो होंगे, क्योंकि ये मेंडल्स के फर्स्ट लॉ को फॉलो नहीं करता है, उनका ये एक्सेप्शन केस है। ये एग्जाम्पल किसका है, इनकम्प्लीट डोमिनेंस। ठीक है, तो ये पहला न्यूमेरिकल उसका प्रूफ है। इस वीडियो में इतना ही, और जो सेकंड न्यूमेरिकल मैंने लिखा हुआ है इसका नेक्स्ट वीडियो में आंसर होगा। ठीक है बेटा, ओके।